Hello friend, welcome back once again on my YouTube channel Civil Insta. और आज का हमारा टॉपिक है how to calculate volume of concrete for staircase. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Staircase की Concrete की जो Volume होती है वो हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो Staircase की Volume को कैलकुलेट करने के साथ साथ हम जो हमारी Concrete में Cement, Sand और एग्रीगेट यूज़ होगी इनकी क्वांटिटीज़ भी आज की इस वीडियो में हम कैलकुलेट करेंगे। तो आज की वीडियो थोड़ी लंबी होगी, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है आप वीडियो को एंड तक देखें ताकि इस टॉपिक से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट्स ना रहे। तो चलिए हम वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि हम Concrete की Volume की जो कैलकुलेशन होती है वो हम कैसे करते हैं। तो ये हमारे पास Staircase का प्लान है गिवन और ये है हमारी सेक्शन ऑफ Staircase. तो बात की जाए अगर प्लान की तो ये हमारी फर्स्ट फ्लाइट है, ये है हमारी लैंडिंग और ये है सेकंड फ्लाइट। तो जो फर्स्ट फ्लाइट है इसकी जो लेंथ है वो कितनी है, वो है फोर फीट। तो ये जो फर्स्ट फ्लाइट की लेंथ है वो फोर फीट है, मीन्स हमारी जो स्टेप्स आएंगी वो भी कितनी की आएंगी, वो भी आएंगी फोर फीट की। लैंडिंग की जो लेंथ है वो है एट फीट सिक्स इंचेस की और लैंडिंग की जो विड्थ है वो है थ्री फीट की। और सेकेंड फ्लाइट की भी जो हमारी फ़्लाइट है उसकी भी लेंथ जो है वो है फोर फीट की। अब हम चलते हैं सेक्शन की तरफ। तो सेक्शन में जो चीज़ गिवन है वो गिवन है हमारा नंबर ऑफ ट्रेड, मीन्स हमारी जो ये Staircase है इसमें कितनी नंबर्स ऑफ ट्रेड है, तो इसमें नाइन नंबर्स ऑफ ट्रेड है। मीन्स हमारी जो फर्स्ट फ्लाइट आएगी उसमें कितनी नंबर्स ऑफ स्टेप्स आएंगी हमारी, तो टोटल नंबर जो हमारी फर्स्ट फ्लाइट होंगी उसमें नाइन स्टेप्स आएंगी। और सिमिलरली हमारी सेकंड फ्लाइट में भी जो नंबर्स ऑफ स्टेप होंगी वो सेम होंगी, नाइन होंगी। मीन्स इन दोनों फ्लाइट में कितनी स्टेप्स आएंगी, तो नाइन फर्स्ट फ्लाइट में और नाइन सेकंड फ्लाइट में। तो नंबर ऑफ ट्रेड जो है वो गिवन है, साथ ही साथ ट्रेड की जो साइज़ है वो भी गिवन है। मीन्स जो विड्थ होगी हमारी ट्रेड की वो कितनी होगी, वो होगी ट्वेल्व इंचेस की, और राइजर की जो हाइट है वो गिवन है सिक्स इंचेस की। वेस्ट स्लैब जो है उसकी भी थिकनेस गिवन है जो कि है फाइव इंचेस की, और लैंडिंग की जो थिकनेस है वो है सिक्स इंचेस की। मीन्स हमारी जो लैंडिंग है इसकी जो थिकनेस हम प्रोवाइड करेंगे कास्टिंग वो कितनी करेंगे, वो हम करेंगे सिक्स इंचेस की। ग्रेड ऑफ Concrete गिवन है एम ट्वेंटी, मीन्स हम जो Concrete यूज़ करेंगे कास्टिंग वो कितनी ग्रेड का करेंगे, तो वो हम करेंगे एम ट्वेंटी ग्रेड का। तो एम ट्वेंटी ग्रेड की जो Concrete होती है उसका जो मिक्स रेशियो होता है वो होता है one is to one point five is to three. तो अब हमारे पास ये सारी चीज़ गिवन है, तो हम सबसे पहले जो चीज़ कैलकुलेट करेंगे वो हम करेंगे राइजर, क्योंकि हमें मालूम है कि हमारी नंबर ऑफ ट्रेड कितनी है। तो नंबर ऑफ ट्रेड हमारे पास नाइन नंबर्स, तो हम राइजर कैलकुलेट करेंगे। तो number of riser is equal to होता है नंबर ऑफ ट्रेड प्लस वन, तो nine plus one is equal to ten, means ten numbers of riser जो है वो इस Staircase में हमारी यूज़ होंगी। तो अब हमारे पास नंबर ऑफ ट्रेड है, हमारे पास नंबर ऑफ राइजर है। अब हम जो चीज़ सबसे पहले कैलकुलेट करेंगे वो हम करेंगे Volume, कि हमारी जो Volume होगी इस वेस्ट स्लैब की वो क्या होगी, क्योंकि हमें जो कंक्रीटिंग करनी है वो कहाँ करनी है, तो वो हमें करनी है इस फर्स्ट फ्लाइट में। फर्स्ट फ्लाइट में सबसे पहले हम कास्टिंग करेंगे किसकी, वेस्ट स्लैब की और स्टेप्स की, फिर हम करेंगे लैंडिंग की, फिर हम सेकंड स्लैब की वेस्ट स्लैब और स्टेप्स की कास्टिंग जो वो करेंगे। तो हमें जो चीज़ सबसे पहले चाहिए वो हमें चाहिए Volume, कि हमारी जो Volume होगी वेस्ट स्लैब की वो क्या होगी। तो Volume जो होगी हमारी वेस्ट स्लैब की उसे हम पहले कैलकुलेट करते हैं।
तो Volume ऑफ वेस्ट स्लैब को कैलकुलेट करने के लिए जो हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे वो हम करेंगे लेंथ ऑफ वेस्ट स्लैब, कि हमारी जो वेस्ट स्लैब है उसकी लेंथ क्या है। तो हमारी जो लेंथ होगी वेस्ट स्लैब की वो कहाँ से कहाँ तक होगी, तो वो होगी यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये हमारी लेंथ होगी वेस्ट स्लैब की। इसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे थिकनेस, जो हमारी वेस्ट स्लैब की थिकनेस है। तो हमारी वेस्ट स्लैब की थिकनेस कहाँ से कहाँ तक होगी, तो ये जो आपको लोअर पोर्शन दिख रहा है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये जो थिकनेस है ये होगी हमारी थिकनेस वेस्ट स्लैब की। और इसमें मल्टीप्लाई करेंगे विड्थ ऑफ वेस्ट स्लैब की, जो हमारी वेस्ट स्लैब होगी उसकी जो विड्थ होगी वो क्या होगी। तो देखिए थिकनेस हमारे पास गिवन है फाइव इंचेस का, वेस्ट स्लैब की जो विड्थ होगी वो विड्थ होगी जो हमारी फर्स्ट फ्लाइट की विड्थ है, ठीक है। लेकिन हमें लेंथ ऑफ वेस्ट स्लैब जो है वो नहीं मालूम है, तो सबसे पहले हम लेंथ ऑफ वेस्ट स्लैब जो है वो कैलकुलेट करेंगे। तो लेंथ ऑफ वेस्ट स्लैब हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो देखें ये हमारी वेस्ट स्लैब है, ये एक इंक्लाइन ये जो पोर्शन दिख रहा है यही हमारी वेस्ट स्लैब है। अगर हम यहाँ से एक लाइन नीचे की तरफ ड्रॉ करते हैं और इसे हम इस पॉइंट से टच कर देते हैं तो ये अब कैसा फॉर्म हो जाएगा, ये एक ट्रायंगल में फॉर्म हो जाएगा। और वो कैसा दिखेगा, वो ऐसा दिखेगा। तो जो हमारी वेस्ट स्लैब होगी वो किस तरह दिखेगी, वो हमें ये इंक्लाइन पोर्शन जो है ट्रायंगल का ये हो जाएगी हमारी वेस्ट स्लैब, जिसे हम हाइपोटेन्यूज कहेंगे। और ये जो परपेंडिकुलर हो जाएगी ये हो जाएगी हमारी हाइट ग्राउंड फ्लोर से लैंडिंग तक की, और हॉरिजॉन्टल लेंथ हो जाएगी हमारी बेस। तो हॉरिजॉन्टल लेंथ हमारी कौन सी लेंथ होगी, ये जो ट्रेड जिसमें हमें कास्ट करनी है, मीन्स हमारी जो स्टेप कास्ट होगी फर्स्ट स्टेप से लेके ये लैंडिंग तक जो नाइन्थ स्टेप है हमारी, ये हॉरिजॉन्टल लेंथ हो जाएगी हमारी। तो अब हम लेंथ ऑफ वेस्ट स्लैब कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो लेंथ ऑफ वेस्ट स्लैब हम कैलकुलेट करेंगे with the help of Pythagoras theorem. तो पाइथागोरस थ्योरम में का जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, वो होता है H is equal to root under P square plus B square, means hypotenuse is equal to root under perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो इसमें हमारी परपेंडिकुलर कौन सी हो जाएगी, वो हो जाएगी हमारी हाइट जो ग्राउंड फ्लोर से लैंडिंग तक की है, मीन्स ये लैंडिंग से लेकर ये ग्राउंड फ्लोर तक की जो हाइट होगी, ये डिस्टेंस होगी, ये हो जाएगी हमारी हाइट। और हॉरिजॉन्टल लेंथ हमारी जो हो जाएगी ये हो जाएगी बेस, जो कि होगी इस सेक्शन में अगर हम देखें तो हॉरिजॉन्टल लेंथ हमारी कहाँ से कहाँ तक है, तो हॉरिजॉन्टल लेंथ जो है हमारी वो यहाँ से लेकर ये लास्ट ट्रेड तक है, ये हमारी हॉरिजॉन्टल लेंथ है। तो चले अब हम फार्मूला पुट करते हैं। तो length of waist slab is equal to होगा रूट अंडर हाइट का स्क्वायर प्लस हॉरिजॉन्टल लेंथ का स्क्वायर। तो हॉरिजॉन्टल लेंथ हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो हम हॉरिजॉन्टल लेंथ कैलकुलेट करेंगे with the help of tread. तो जो हमारी साइज़ होगी ट्रेड की उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ ट्रेड, तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा हॉरिजॉन्टल लेंथ। क्यों? क्योंकि ये जो हमारी ट्रेड है वो हम कहाँ कास्ट करेंगे, ये वेस्ट स्लैब के ऊपर। तो यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस हो जाएगी ये हमारी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है, जिसमें मैं जो क्या करनी है, कास्टिंग करनी है किसकी, स्टेप्स की। तो साइज़ ऑफ ट्रेड हमारे पास गिवन है ट्वेल्व इंचेस, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे नंबर ऑफ स्टेप जो कि है नाइन, क्योंकि जो साइज़ होगी हमारी स्टेप की उसकी जो विड्थ है, मीन जो हमारी ट्रेड की विड्थ है वो कितनी गिवन है, वो गिवन है हमारी ट्वेल्व इंचेस। तो हमारी ट्वेल्व इंचेस जो साइज़ है, मीन्स जो हमारी विड्थ है ट्रेड की, उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ स्टेप, तो हमें क्या मिल जाएगा, हॉरिजॉन्टल लेंथ। तो twelve inches into nine is equal to होगा वन हंड्रेड एट इंचेस। इसे कन्वर्ट करेंगे फीट में तो आएगा नाइन फीट।
अब हम कैलकुलेट करेंगे हाइट। तो हाइट कैलकुलेट करने के लिए क्या करेंगे, जो हमारी साइज़ ऑफ राइज़र है उसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ राइज़र, तो हमें क्या मिल जाएगा, तो हमें मिल जाएगी हाइट। तो देखिए ये हमारी राइज़र यहाँ से स्टार्ट हो रही है ग्राउंड फ्लोर से और फिनिश कहाँ हो रही है, यहाँ तक की। तो ये ग्राउंड फ्लोर से जो लैंडिंग तक की जो हमारी हाइट होगी, जो डिस्टेंस होगी, वही डिस्टेंस क्या होगी, वो डिस्टेंस होगी हमारी, मीन्स ये जो हमारा ग्राउंड फ्लोर है यहाँ से लेके ये लैंडिंग तक की जो डिस्टेंस है ये हमारी डिस्टेंस हो जाएगी हाइट। तो अब हम हाइट कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो ये जो राइज़र की साइज़ है जो है सिक्स इंच, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ राइज़र, तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें हाइट मिल जाएगा। तो number of size of riser है six inch, number of riser है टेन, इसे कैलकुलेट करने के बाद हमें मिलेगा सिक्सटी इंचेस। कन्वर्ट करेंगे फीट में तो ये आ जाएगी फाइव फीट, मीन्स हमारी जो हाइट होगी वो कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी फाइव फीट। और हमें क्या कैलकुलेट करना है, हमें कैलकुलेट करना है एच, मीन्स एच जो है हमारा है लेंथ ऑफ वेस्ट स्लैब। तो अब हम पुट करेंगे इस फॉर्मूला में, length of waste slab is equal to height का स्क्वायर, हाइट का स्क्वायर हमारा है कितना, तो हाइट हमने कैलकुलेट किया है फाइव फीट, फाइव फीट का whole square plus nine feet हो जाएगी हमारी हॉरिजॉन्टल लेंथ का होल स्क्वायर। इसे जब कैलकुलेट करेंगे हमें मिलेगा टेन पॉइंट टू नाइन फीट। तो टेन पॉइंट टू नाइन फीट क्या हो गया, ये हो गई हमारी length of waste slab. Means ये जो हमारी इंक्लाइन लेंथ है, ये लेंथ हमारी कितनी होगी, ये होगी टेन पॉइंट टू नाइन फीट। अब इस टेन पॉइंट टू नाइन फीट को हम पुट करेंगे Volume ऑफ वेस्ट स्लैब में, जो हमारी लेंथ ऑफ वेस्ट स्लैब है। तो Volume ऑफ वेस्ट स्लैब में जो हमारा फॉर्मूला है length of waste slab into thickness into width of waste slab, इसमें पुट करेंगे लेंथ ऑफ वेस्ट स्लैब जो कि है टेन पॉइंट टू नाइन फीट, इसे मल्टीप्लाई करेंगे थिकनेस जो कि है five inches into five into four जो है विड्थ ऑफ वेस्ट स्लैब, जो कि हमारी विड्थ जो है वही विड्थ हमारी है फ्लाइट की। इसे कैलकुलेट करने के बाद हमें मिलेगा seventeen point one two three cubic feet. अब हम कैलकुलेट करेंगे Volume ऑफ लैंडिंग कि हमारी जो Volume होगी लैंडिंग की वो क्या होगी। तो Volume ऑफ लैंडिंग के लिए जो हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे वो हम करेंगे लेंथ ऑफ लैंडिंग, जो हमारी लेंथ है ये लैंडिंग की, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे क्या, विड्थ, विड्थ ऑफ लैंडिंग, और इसमें मल्टीप्लाई करेंगे जो थिकनेस, जो हम थिकनेस प्रोवाइड करेंगे लैंडिंग की। तो लेंथ ऑफ लैंडिंग है हमारी कितनी, eight feet six inches, width है हमारी कितनी थ्री फीट और थिकनेस है हमारी सिक्स इंचेस की। तो इस इंचेस में जो डायमेंशन है इसे हम कन्वर्ट कर देंगे किसमें, फीट में। तो एट फीट सिक्स इंचेस को कन्वर्ट करने के बाद हम फीट में मिलेगा eight point five feet into three feet और सिक्स इंचेस को कन्वर्ट करेंगे तो आएगा जीरो पॉइंट फाइव फीट। इसे कैलकुलेट करने के बाद हमें मिलेगा twelve point seven five cubic feet. Means हमारी ये जो लैंडिंग होगी इसकी जो Volume होगी कितनी होगी, वो होगी twelve point seven five cubic feet. तो अब हमने वेस्ट स्लैब जो है उसकी Volume जो है कैलकुलेट कर लिया, Volume जो है हमने लैंडिंग की कैलकुलेट कर लिया। अब हम कैलकुलेट करेंगे कि हमारी स्टेप्स की जो Volume होगी वो क्या होगी। तो Volume ऑफ स्टेप को कैलकुलेट करने से पहले हम कैलकुलेट कर लेते हैं कि volume of one step means हमारी एक स्टेप की जो Volume होगी वो क्या होगी। तो देखिए ये अगर हम इसे एग्जांपल लेते हैं, ये फर्स्ट ट्रेड जो है इसे अगर हम एग्जांपल लेते हैं कि हमारी ये फर्स्ट स्टेप है, तो ये जो हमारी फर्स्ट स्टेप है तो ये जो है हमारी ये जो पोर्शन है इसे हम ट्रेड कहते हैं और ये हो गई हमारी राइजर। मीन्स ये जो है अगर यहाँ से एक हम लाइन ड्रॉ करें तो ये हमें कैसा दिखेगा, वो हमें ऐसा दिखेगा। ये हमारी राइज़र हो गई जो कि ये राइज़र है, और ये हो गई हमारी ट्रेड, ये वाली पोर्शन। और हम जब स्टेप्स कास्ट करेंगे तो कैसा होगा हमारा स्टेप, वो ऐसा यहाँ से क्योंकि इस पॉइंट से लेकर यहाँ ऐसे निकलेगा। अब ये इसकी थ्री डी व्यू है। तो अगर हम कास्ट करेंगे जब स्टेप तो हमें कैसा स्टेप दिखेगा, वो ऐसा दिखेगा। तो ये जो ट्रायंगुलर फॉर्म दिख रहा है ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो जो हमें कंक्रीटिंग करनी है वो किसमें करनी है, वो इसमें करनी है, और ये जो स्टेप है इसमें करनी है। तो वन स्टेप की जो हम Volume कैलकुलेट करेंगे उसके लिए जो हम फार्मूला अप्लाई करेंगे वो हम क्या करेंगे, वो हम फार्मूला अप्लाई करेंगे एरिया ऑफ किसका, राइट एंगल ट्रायंगल का। तो राइट एंगल ट्रायंगल के लिए जो हम फार्मूला अप्लाई करते हैं वो हम करते हैं हाफ बेस इंटू हाइट। तो हाफ बेस जो होगी हमारी बेस हो जाएगी ट्रेड, हाइट जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी हमारा राइजर। और इसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे length of step. Length of step क्यों, क्योंकि ये जो हमारी लेंथ है उसमें, क्योंकि हमें जो कास्टिंग करनी है स्टेप वो किस में करनी है, फ्लाइट पे करनी है। तो फ्लाइट में जो हमारी लेंथ ऑफ फ्लाइट है वही हमारी लेंथ ऑफ स्टेप है जो कि है फोर फीट। तो इसमें मल्टीप्लाई करेंगे लेंथ ऑफ स्टेप। अब हम वैल्यूज पुट करेंगे हाफ इंटू राइजर, राइजर है सिक्स इंचेस, ट्रेड जो है वो है ट्वेल्व इंचेस का, लेंथ ऑफ स्टेप जो है वो है हमारी फोर फीट, फोर फीट। तो जो हमारे इंचेस है उसे हम कन्वर्ट कर देंगे फीट में, सिक्स इंचेस को फीट में कन्वर्ट करने में आएगा जीरो पॉइंट फाइव फीट। इसे कैलकुलेट करने के बाद हमें मिलेगा वन क्यूबिक फीट। मीन्स हमारी जो वन स्टेप होगी उस स्टेप की जो Volume होगी वो कितनी होगी, वो होगी वन क्यूबिक फीट। और हमारी फर्स्ट फ्लाइट पे कितने नंबर्स ऑफ स्टेप हैं, तो हैं हमारे नाइन नंबर्स ऑफ स्टेप। तो टोटल Volume ऑफ स्टेप कितनी हो जाएगी, वन इंटू नाइन, क्योंकि वन जो हमारी वन स्टेप की Volume उसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ स्टेप जो कि हमारी फर्स्ट फ्लाइट में है नाइन। इसे कैलकुलेट करने के बाद हमें मिलेगा नाइन क्यूबिक फीट। मीन्स हमारी जो फर्स्ट फ्लाइट की स्टेप की Volume होगी वो कितनी होगी, वो होगी नाइन क्यूबिक फीट। तो अब हमारे पास वेस्ट स्लैब की Volume है, लैंडिंग की Volume है और फर्स्ट फ्लाइट में जो हमारी स्टेप्स हैं उनकी Volume है। अब हम कैलकुलेट करेंगे volume of concrete in first slab कि हमारी ये जो फर्स्ट स्लैब है इसमें जो Concrete की Volume है वो कितनी होगी। तो इसमें जो Concrete की Volume होगी वो कौन कौन सी Volume होगी, तो इसमें जो Concrete की Volume होगी वो होगी वेस्ट स्लैब की Volume और स्टेप की Volume. तो volume of concrete in first flight is equal to हो जाएगा volume of waste slab plus volume of step. Volume of waste slab है हमारा seventeen point one two three cubic feet. हमने यहाँ कैलकुलेट किया है seventeen point one two three cubic feet, ये है Volume ऑफ वेस्ट स्लैब। इसमें हम ऐड करेंगे Volume ऑफ स्टेप, जो हमारी टोटल Volume है स्टेप की फर्स्ट फ्लाइट में, जो कि है नाइन। इन दोनों को ऐड करने के बाद हमें मिलेगा twenty six point one two three cubic feet. तो सेकेंड फ्लाइट जो है उसकी भी जो डायमेंशन है स्टेप की वो सेम है, तो इसलिए जो सेकेंड फ्लाइट की जो Concrete की Volume होगी वो भी सेम होगी जो फर्स्ट फ्लाइट की है twenty six point one two three cubic feet. अब हम कैलकुलेट करेंगे कि अब हमारी जो टोटल Volume होगी Concrete की Staircase में वो कितनी होगी। तो टोटल Volume हमारी कौन सी हो जाएगी, ये फर्स्ट फ्लाइट की Volume, सेकेंड फ्लाइट की Volume और लैंडिंग की Volume. तो इन तीनों Volume को हम ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगी, जो हमारी टोटल Volume होगी Concrete की Staircase में, इस डायमेंशन की Staircase में। तो अब हम पुट करेंगे volume of first flight plus volume of landing plus volume of second flight की वैल्यूज़ को। Volume ऑफ फर्स्ट फ्लाइट है हमारा twenty six point one two three cubic feet plus landing की जो Volume है वो है twelve point seven five, twelve point seven five जो है वो लैंडिंग की Volume है क्यूबिक फीट।
Plus volume of second flight है हमारा twenty six point one two three cubic feet. इन तीनों वैल्यूज़ को कैलकुलेट करने के बाद हमें मिलेगा sixty four point nine nine five cubic feet. तो ये sixty four point nine nine five cubic feet क्या हो गया, ये हो गया हमारा total volume of concrete in staircase. जो ये Staircase है इस गिवन डायमेंशन की, इसमें जो हमें Concrete हम यूज़ करेंगे कास्टिंग में वो कितनी Concrete हमें यूज़ होगी, तो वो यूज़ होगी sixty four point nine nine five cubic feet. तो इस तरह हम Concrete की Volume जो है Staircase के लिए जो है वो कैलकुलेट करते हैं। अब हम कैलकुलेट करेंगे कि हमारी इस Concrete में cement, एग्रीगेट और sand जो है उसकी quantity कितनी है। तो जो हमने वैल्यू यहाँ पे कैलकुलेट किया है Concrete का वो है हमारा वेट Volume. तो वेट Volume of concrete हमने कैलकुलेट किया जो कि हमारा sixty four point nine nine five cubic feet. लेकिन जब भी हम cement, sand और एग्रीगेट को एस्टिमेट करते हैं उसे हम ड्राई फॉर्म में करते हैं, ना कि वेट फॉर्म में। तो हमें जो हमारी वेट Volume of concrete है उसे कन्वर्ट करना होगा ड्राई Volume of concrete में। तो ड्राई Volume में कन्वर्ट करने के लिए वेट Volume को हम क्या करते हैं, तो वेट Volume में हम एक फैक्टर है वन पॉइंट फाइव फोर जिसका हम यूज़ करते हैं वेट Volume of concrete को ड्राई Volume of concrete में कन्वर्ट करने के लिए, उसे हम जो हमारी वेट Volume उसे मल्टीप्लाई करेंगे वन पॉइंट फाइव फोर को। तो sixty four point nine nine five में जब हम वन पॉइंट फाइव फोर जो ये हमारा फैक्टर है इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा hundred point zero nine two three cubic feet. तो ये क्या हो गई, ये हो गई हमारी ड्राई Volume of concrete. अब हम quantity जो है cement की वो कैलकुलेट करेंगे कि इस quantity of concrete में हमारी cement जो है वो कितनी यूज़ होगी। तो उसके लिए जो हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे वो हम कहेंगे ड्राई Volume और इसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे रेशियो ऑफ cement और डिवाइड कर देंगे सम ऑफ रेशियो से, तो हमें क्या मिल जाएगी, हमें मिल जाएगी cement की quantity. तो देखें ग्रेड ऑफ Concrete जो हम यूज़ कर रहे हैं इसमें वो हम कर रहे हैं एम ट्वेंटी की, जिसकी मिक्स रेशियो है one is to one point five is to three. तो वन जो है ये क्या है, ये cement का पार्ट है, मीन्स ये रेशियो ऑफ cement है, वन पॉइंट फाइव जो ये रेशियो है sand का, और ये थ्री जो है ये रेशियो है एग्रीगेट का। और सम ऑफ रेशियो जो है वो क्या है, ये इन तीनों रेशियो को जो हम ऐड कर देंगे one plus one point five plus three, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सम ऑफ रेशियो। तो अब हम वैल्यूज़ पुट करते हैं। ड्राई Volume है हमारा hundred point zero nine two three cubic feet, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे रेशियो ऑफ cement जो कि हमारा वन, और डिवाइड करेंगे इसमें किससे, sum of ratio. Sum of ratio कितना हो जाएगा five point five, one plus one point five plus three is equal to हो जाएगा फाइव पॉइंट फाइव। इसे कैलकुलेट करने के बाद हमें मिलेगा eighteen point one nine eight six cubic feet. Means हमें जो cement हमें रिक्वायर्ड होंगी इस Volume of concrete में वो कितनी होंगी, वो होंगी हमें eighteen point one nine six one nine eight six cubic feet. लेकिन ये क्यूबिक फीट में है और जनरली जब हम cement को परचेज़ करते हैं तो हम बैग में करते हैं। तो अब हम इस वैल्यू को कन्वर्ट कर देंगे बैग में। तो इसे हम बैग में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो इसे कन्वर्ट करने के लिए इसमें हम डिवाइड कर देंगे वन पॉइंट टू टू सिक्स। तो ये वन पॉइंट टू टू सिक्स कहाँ से आया, तो देखिए Volume होती है जो वन बैग ऑफ cement की जो Volume होती है वो होती है one point two two six cubic feet. तो वन बैग की जो cement की Volume है उससे हम डिवाइड कर देंगे जो हमारी Volume आई है cement की, तो हमें क्या मिल जाएगी, हमें वैल्यू मिल जाएगी बैग्स में। तो eighteen point one nine eight six को जब हम डिवाइड करेंगे volume of one bag of cement जो कि है वन पॉइंट टू टू सिक्स, तो हमें क्या मिलेगा fourteen point eight three bags. Means हमें इस जो हमारी ये ड्राई Volume है hundred point zero nine two three cubic feet, इसमें हमें जो cement रिक्वायर्ड है वो कितनी है, वो रिक्वायर्ड हमें fourteen point eight three bags.
तो अब हमने CEMENT की जो QUANTITY है वो कैलकुलेट कर लिया। अब हम कैलकुलेट करेंगे SAND की क्वांटिटीज़ को। तो उसके लिए भी हम सेम फार्मूला अप्लाई करेंगे जो CEMENT में अप्लाई किया, ड्राई VOLUME इसमें मल्टीप्लाई करेंगे रेशियो ऑफ SAND और डिवाइड करेंगे सम ऑफ रेशियो से। अब हम वैल्यूज़ पुट करते हैं। ड्राई VOLUME हमारा hundred point zero nine two three, ratio of SAND है हमारा one point five into one point five, divide करेंगे सम ऑफ रेशियो जो कि हमारा फाइव पॉइंट फाइव। इसे कैलकुलेट करने के बाद हमें मिलेगा twenty seven point two nine cubic feet. तो हमारी जो SAND यूज़ होगी इसमें वो कितनी होगी, वो होगी twenty seven point two nine cubic feet. अब हम कैलकुलेट करेंगे एग्रीगेट की वैल्यू को कि हमारी एग्रीगेट की QUANTITY इस, इस Volume of concrete में कितनी होगी। उसके लिए भी हम सेम फार्मूला अप्लाई करेंगे, ड्राई VOLUME इसमें मल्टीप्लाई करेंगे रेशियो ऑफ एग्रीगेट और डिवाइड करेंगे सम ऑफ रेशियो से। तो ड्राई VOLUME हमारा hundred point zero nine two three, इसमें डिवाइड मल्टीप्लाई करेंगे रेशियो ऑफ एग्रीगेट जो कि हमारी थ्री, रेशियो हमारी एग्रीगेट की थ्री और डिवाइड करेंगे सम ऑफ रेशियो फाइव पॉइंट फाइव से। इसे कैलकुलेट करने के बाद हमें मिलेगा fifty four point five nine cubic feet. तो ये हो गई हमारी QUANTITY एग्रीगेट की। तो हमें जो CEMENT रिक्वायर्ड है वो है हमें fourteen point eight three bag, SAND required है twenty seven point two nine cubic feet और एग्रीगेट की रिक्वायरमेंट हमें fifty four point five nine cubic feet. तो इस तरह हम CEMENT, SAND और एग्रीगेट की जो QUANTITY है उसे हम कैलकुलेट करते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे इस चैनल CIVIL INSTA को सब्सक्राइब करें। फिर हम नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Take care and bye bye.